अफशां अर्ज़ किया है कि कोई दिन गर जिंदगानी और है, अपने जी में हमने ठानी और है।
क्या ठानी है?
नहीं, मैं अपने लिए थोड़ी बोल रहा हूँ, तो मैं किसी और के लिए शेर बोल रहा हूँ।
उम्मा के अजीम लीडर के लिए, मतलब लास्ट होप, लास्ट होप कौम की।
लास्ट आप पहुँच गई। और जो इस गज़ल का अगला शेर है वो तो उनकी अब मतलब बड़ा फिट बैठता है उनकी सूरत हाल के ऊपर।
इरशाद।
कि बारहा देखी हैं उनकी रंजिशें, अब के पर कुछ सरगरानी और है।
नहीं, ये ये शेर उनके ऊपर कैसे सादिक आता है? बारहा कौन सी रंजिशें उन्होंने देखी हैं काशिफ?
उन्होंने नहीं देखी ना, आप समझ नहीं रही हैं मेरे।
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ जो हो रही है ए, पहली बारी हो रही है, अनदर फर्स्ट।
नहीं, आप नहीं देखे, आप गालिब को नहीं, आप आप गालिब को, हाँ
रंजिश तो रंजिश ही, अब यहाँ पर वो गुनगुनाना चाहिए, रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए आ आ फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए आ।
देखे ना, देखे ना, आप फराज पे आ गई ना आप। आ, अच्छा नहीं, चलें जो भी है, लेकिन आ,
पर अब तो सूरत हाल जो है ना वो आ आ वाली हो गई।
जहाँ गोली लगी थी वो आपने गिनवाई नहीं।
<laughs> नहीं, जो जो चार गोलियां और जो बारह गोलियां निकली हैं वो भी तो अलग मामला है ना।
उस पर मैं बात नहीं करना चाह रहा, वो एक मजाक की तरफ से ली जाएगी बात। संजीदा बात यह है कि Project इमरान बंद हो गया, खल्लास।
ऐसे कैसे? ऐसे नहीं काशिफ, मैं नहीं मानती। मतलब इतने वसाइल खर्च हुए हैं, इतना इतनी मेहनत लगी है। फिर जनरल साहब ने हमें, आसमा शराजी ने बताया है कि जनरल साहब ने कहा हमने चार जर्नैल कुर्बान कर दिए हैं। तो इतना इतनी आसानी से तो प्रोजेक्ट बंद नहीं होते ना।
नहीं, वो कह रहे हैं हो गया बंद।
कैसे भाई?
नहीं, वो कह रहे हैं तो हो गया।
आपने पूरा Media उनके साथ लगाया, आपने आ, मतलब मुस्बत रिपोर्टिंग की अंत मचा दी, फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर के नाम के ऊपर ब्रीड किया पूरी एक ब्रिगेड को, और फिर जिस तरह से तोड़ तोड़ के दूसरी पार्टी से लोगों को इधर इंडक्ट करवाया गया, इंजेक्ट किया गया, इतनी आसानी से तो नहीं प्रोजेक्ट।
इस पे भी मुझे एक शेर याद आ गया आपकी इस बात के ऊपर। अजब अंदाज से ये घर गिरा है, मेरा मलबा मेरे ऊपर गिरा है। तो ये Project इमरान का मलबा उनके ऊपर ही गिर गया, तो ये बंद हो गया है, खल्लास। मैं बोल रहा हूँ आपको, वो बता रहे हैं, मैं उनकी बात आप, आपको बता रहा हूँ कि आ, नहीं। अब आप ये सोचें कि ये जो मलबा गिरा हुआ है इसको साफ कैसे करना है, अगली सूरत हाल क्या बनेगी, इस पे ज़्यादा गौर व फिक्र की ज़रूरत है। मैं आपको बता रहा हूँ।
नहीं, लेकिन काशिफ साहब मेरा सवाल ये है इस गौर व गौर से पहले कि 28 अक्टूबर 2022 को लिबर्टी चौक से एक सफ़र शुरू होता है। हकीकी आज़ादी की तलाश में लोग निकलते हैं टोलियों की सूरत में। 26 नवंबर 2022, दो दिन घੱਟ एक महीना पूरा ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਇख्तिताम पजीर ਹੁੰਦਾ है फैज़ाबाद।
ये आप मुझसे बात कर रही हैं? नहीं, ये आप मुझसे बात कर रही हैं या ये तहरीर बता रही हैं कि तब्दीली की LongMarch के ऊपर जो कतबा लगेगा उसके ऊपर आप ये लिखें?
नहीं, उसके ऊपर तो खैर बहुत कुछ लिखा जा सकता है, आ, उस जानिब भी मैं आती हूँ, लेकिन मुझे ये बताएं कि दस तू की प्यारी च खटिया, मतलब खान साहब ने क्या खट्टा है इस एक महीने में? मैं पिछली 26 साल जद्दोजहद का नहीं पूछ रही कि उन्होंने क्या खट्टा है। उन्होंने उन्होंने खट्टी है एक एक पूरी ऐसी नस्ल, एक ऐसी सोच जिनके नज़दीक सब चोर डाकू लुटेरे हैं, सब लिफाफे हैं, सब साजिशी हैं, सब फॉरेन फंडेड हैं और सिर्फ एक खान अजीम मखलूक।
नहीं, आप आप ना फिर मौजू की तरफ आना नहीं चाहती। मैं आपसे सवाल ये पूछ रहा हूँ कि अब वो कह रहे हैं तो बंद है तो बंद है, ठीक है, नहीं बहस की इजाज़त आपको नहीं दी जा सकती अभी, ठीक है।
अच्छा,
हाँ, इतनी अभी आप ना समझे जमहूरियत आ गई है।
क्या इस मुल्क में किसी सियासी जमात ने इतना मार्जिन अवेल किया है जितना PTI को मिला है?
मैं आपके सवाल का जवाब नहीं दे रहा।
पूरी बात सुनने सुने पहले।
अच्छा, सुनाए सुनाए।
इनके ऊपर जुल्म के कौन से ऐसे पहाड़ टूट गए हैं कि जो इस मुल्क में पहले होता रहा है, हम कहें कि ये बिल्कुल जिस लेवल का वो एक मामला चल रहा था उसी लेवल का इनके ख़िलाफ़ चल रहा है, है ऐसा कुछ?
मेरे नज़दीक ये अहम सवाल नहीं है।
अच्छा, आपके नज़दीक क्या अहम सवाल है?
मेरे नज़दीक अहम सवाल ये है कि अगर हमें ये इतलात मिल चुकी हैं कि कश्मीर की आज़ादी तक Project इमरान बंद रहेगा, ठीक है, तो अब क्या होगा?
अब क्या होगा? पढ़ा नहीं है मैंने पूरा साल, अब क्या होगा मेरा हाल?
हाँ हाँ
सी आएगा, डी आएगा, बच ना पाऊँगा मैं इस बार।
हाँ, नहीं, ये इम्तिहान है, बल्कि कड़ा इम्तिहान है। तो मैं आपसे जानना ये चाहता हूँ कि नए इलेक्शन होंगे, वो नए
हम इलेक्शंस अभी करवा सकते हैं? Pakistan के हालात इस चीज़ की इजाज़त देते हैं जो यहाँ पर EconomicCondition बनी हुई है? ये खान साहब को तो सूझती हैं बातें। आपने कौमी वसाइल, मुल्की ख़जाने का पहले भी कचरा किया, ठा करके आप आठ सीटों पर खड़े हो गए, ये बताने के लिए, अपनी उस अना की तस्कीन के लिए, ये बताने के लिए कि मैं कितनी बड़ी बला हूँ, ये बताने के लिए। वो उनका नहीं अभी तक फैसला हुआ। आपके सैलाब मुतासरीन दिसंबर कल शुरू हो रहा है, ठीक है, और हम अपने पुरसकून घरों में बैठकर हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि वो सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले बैठे हैं और दिसंबर आ गया। जो इस मुल्क में एक अनसर्टन सिचुएशन बनाई हुई है, वो EconomicCondition हो, वो पॉलिटिकली अनसर्टनिटी हो, वो अभी जिस तरह से ये टीटीपी ने जिस तरह से कह दिया है कि हमने सीज़ फायर वाला वो मामला उन्होंने ख़त्म कर दिया है, तो इसमें खान साहब को हरी हरी सूझ रही है।
अच्छा, अब मैं यही यही बातें मैं आपसे पूछना चाह रहा था, आप खुद ही उस तरफ आ गई। पहली बात तो
नहीं, इससे और अगली बात, इलेक्शन कराने हैं, कर दे दोनों असम्बलियाँ तहलील करो ना, थोड़े को दो सूबे ने ना, असम्बलियाँ तहलील करो ना, इस्तीफे दे देते।
चाक मत कर,
शाहज़ेब खानज़ादा के खिलाफ एफ आई आर कटवा दी।
चाक मत कर जेब बे अयाम गुल, कुछ उधर का भी इशारा चाहिए। अभी जब इशारा होगा,
वो नहीं होना, वो नहीं होना।
अच्छा मुझे देखें, अब देखें, मैं आपको आपसे एक सवाल पूछता हूँ जिसमें मेरी सारी बेताबी छलक छलक के जो है ना वो आ जाएगी सामने। सवाल ये है कि ये अनसर्टेनिटी जो इस वक्त मौजूद है, हम समझ रहे थे कि एक सियासत के साथ ला ताल्लुकी के ऐलान के बाद एक सर्टेनिटी आएगी, जो जमहूरी और सियासी कुव्वतें हैं उनको ज़्यादा इख्तियार मिलेगा, कोई डिसाइसिव रोल होगा, कोई लेजिटिमेसी होगी इलेक्शन की, अवाम की। लेकिन वो सब Punjab हुकूमत टूट रही है, नहीं टूट रही है, इस्तीफ़े दे रहे हैं, नहीं दे रहे, परवेज़ इलाही उधर रिपोर्ट कर रहा है या इधर रिपोर्ट कर रहा है, पीडीएम का क्या फ्यूचर है, पीडीएम की अपनी एक कंफ्यूजन है। तो जो एक लेजिटिमेसी चाहिए ना इस वक्त पीडीएम को, वो फ्रेश इलेक्शंस उनको दे सकते हैं।
अच्छा, तो जो दो तिहाई Pakistan का Voter, दो तिहाई हिस्सा इस मुल्क का जो खुले आसमान तले है, जो बेघर हो गया है, आ, उन्होंने Vote नहीं डालना। और और और, और अगली बात, और एक मिनट, जो आप इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इलेक्शन होने चाहिए या नहीं होने चाहिए।
मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ, मैं आपसे मैं आपसे ओहो।
भाई इलेक्शंस ठीक है, क्या इस बात की गारंटी है कि इलेक्शंस के बाद खान साहब फिर पिछली बारी चार किया से इस बारी फिर कहेंगे आठ हल्के खोलो और वो दोबारा से सड़कों के ऊपर निकल जाए, क्योंकि उनकी टोटल सियासी तरबियत सड़कों पर लूर लूर फिरना, सॉरी खुद तो ऑनलाइन खिताब करना और बड़ी गाड़ी में, सॉरी हेलीकॉप्टर के ज़रिए से या निजी तैयारे के ज़रिए से नूर खान एयरबेस पर लैंड करके वहाँ से बड़ी गाड़ी में बैठ कर और फिर आपने उधर चबूतरे पे जाकर तकरीर कर देनी है। लूर लूर फिराना है अपने सपोर्टर को और वो आपने मोमेंटम सो कॉल्ड बनाए रखना है, सब चोर डाकू हैं और ये इलेक्शन लुट के खा गए, ये फलाना हो गया, ये ढमकाना हो गया।
इसके अलावा खान साहब ने क्या करना है?
मैं आपसे मैं आपसे इलेक्शन की डेट मांगने के लिए आया हुआ हूँ, मैं आपको धरने पे आया मालूम हो रहा हूँ, मैं कोई LongMarch for LongMarch टांग मार्च लेकर आया, मैं नहीं चाह, मैं आपसे नहीं कह रहा भाई, मुझे, मैं नहीं इलेक्शन का मुतालबा कर रहा।
अच्छा।
मेरी तरफ से ये पीडीएम अगले पाँच साल दस साल I am happy with this.
<laughs> नहीं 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 दस साल वाला ना करें। अ, अभी हाल ही में
हाँ, वज़ीर आज़म मैं चाहता हूँ मेरी पसंद का हो, तो
जो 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 प्रोजेक्ट हाल ही में बंद हुआ है ना, वो भी दस साल के लिए ही बैठे थे।
हाँ यार, ये वैसे जिंक्स या thanks, मुझे आपने रियलाइज़ करवा दिया। नहीं, मैं जोक्स अपार्ट सीरियस बात कर रहा हूँ, मैं आपसे नहीं मुतालबा कर रहा, लेकिन एक अनसर्टेनिटी है, मुल्क का एक बहुत बड़ा सूबा, वो ताने ही देते हैं कि सत्ताईस किलोमीटर का वज़ीर आज़म है एंड this and that.
हम्म।
तो इवन
सताईस किलोमीटर का वज़ीर आज़म है तो आप इसीलिए इस्लामाबाद की हदूद में जाके अपनी तकरीर नहीं कर सके।
आप, आप बजा फरमा रही हैं, उसकी वजह यही है जो मैंने अर्ज़ की थी ना कि उनको,
वो सताईस किलोमीटर का वज़ीर आज़म है, आपने एक जुडिशल सीएम बिठाया हुआ है, एफआईआर अपनी मर्जी से नहीं कटा सके।
हाँ देखिए आप मुझे बात नहीं करने देती,
वो सताईस किलोमीटर का वज़ीर आज़म है, एक तैनाती में आपने अपनी आ, मतलब पसंद नापसंद <laughs> लेकिन लेकिन खान साहब का तो होना चाहिए।
वो भाई नहीं है, वो सर मेरे नज़दीक नहीं है, वो पूरे Pakistan का वज़ीर आज़म है। देखिए ना, एक तरीका कार होता है, मतलब आपने सर पे मुसलत किया, आप कह रहे हैं ये बंद हो गया, लेकिन इस मलबे को कौन हटाएगा? मलबा आपने रखा हुआ है। मैं ये, मैं ये चाहता नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि राना सनाउल्लाह उठाएंगे, लेकिन कहने का मतलब ये है कि आप चीज़ें जो है ना, आप थोड़ी स्लो पेस्ड हैं।
मलबा राना सनाउल्लाह उठाएंगे
Pakistan के जो हालात हैं, सैलाब की सूरत हाल है, Economy की जो सूरत हाल है, थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि हमें और सर्टेनिटी चाहिए। और, और जो पीडीएम है उसका रोल बिल्कुल क्लियर होकर सामने है, तो वो मेरा ख्याल है कि personally I am okay with this situation. लेकिन आप देखें ना कि एक मैच चला रहे हैं आप, ImranKhan बा मुकाबला पीडीएम, ठीक है। मैं आपसे जानना ये चाहता हूँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली आपने बहुत अच्छा किया अंपायर का लफ्ज़ यूज़ नहीं किया, क्योंकि जैसे इनकलाब को पोल्यूट कर दिया ImranKhan ने इनकलाब के लफ्ज़ को, तब्दीली को, रेजिस्टेंस को, उसी तरह उन्होंने अंपायर के लफ्ज़ को भी, तो रेफरी, अब फुटबॉल का वर्ल्ड कप भी चल रहा है।
रेफरी को ना, प्रोटेस्ट को, रेजिस्टेंस को, नहीं। लेकिन मेरा सवाल ये है कि रेफरी अवाम के अलावा किसी और को होना चाहिए?
मैं आइडियलिज्म पे बात नहीं कर रहा अभी, आप इसको छोड़ दें, इस पे हम करेंगे, इस पे तकरीर हो सकती है, आ, लेकिन आ, लेकिन बहरहाल मतलब रोल डिफाइन करना होगा। बग़ैर रेफरी के आपने मैच करवाना है, करवा लें, यकीन करें अगर आप बग़ैर रेफरी के मैच करवाते हैं ना, तो पीपल्स पार्टी और पीएमएल-एन ये सियासतदान हैं, ये आपको घर पहुंचा के आएंगे।
नहीं, आ, मैं बहरहाल नहीं चाहूँगी कि एक बेहतर इंतखाबी इस्लाहात के बग़ैर ही हम इलेक्शन में चले जाएं।
बहुत अच्छी बात है,
राना सनाउल्लाह साहब से या उनकी तर्ज़ सियासत से या उनकी सियासी माजी से करोड़ा इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन उन्होंने एक सियासतदान को किस तरह से बिहेव करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में वो बताया कि आप Parliament में आएँ, हुकूमत के साथ बैठें और इंतखाबी इस्लाहात की जानिब जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जितनी जल्दी आप उस जानिब चलेंगे उतना ही आसान हो जाएगा इलेक्शन की जानिब जाना मुल्क को। ये नहीं हो सकता है कि आप इन्हीं सिचुएशंस के साथ उठकर इलेक्शन अनाउंस कर दें और फिर बाद में फिर स्यापे डालकर बैठे हुए हों, वो कोई भी पार्टी हो। बाकी ये हाँ, लेकिन ये जो खान साहब ने इस्तीफ़ों वाली पख निकाली है, इसको क्यों नहीं डिस्कस किया आपने? मतलब ये तो इतनी फुसफुसी तकरीर थी जिसको हमारे मेन स्ट्रीम Media के की एंकर्स ने कहा कि ImranKhan ने वो ਕਿਹੜੀ ड्राइव ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ क्रिकेटर खेलता है, हाँ स्ट्रेट ड्राइव खेल दी है और सरप्राइज दे दिया है, कैसा लगा सरप्राइज, और ImranKhan ने कमाल ढा दिया है।
कवर ड्राइव, स्ट्रेट ड्राइव, हाँ,
भाई खुदा का वास्ता है, आप वो लोग हैं जिन्होंने 126 दिन जब धरना चल रहा था आपने उसको कवरेज दी, अनकट कवरेज दी, और आप तब भी कह रहे थे कि इमरान अपनी शोहरत की चरम सीमा को छू रहा है। और फिर एक दिन हुआ क्या था कि कज़न कादरी ने बिल्कुल ऐसी ही तकरीर की थी, अल्फाज मुख्तलिफ थे, लहजा यही था, अंदाज यही था, बहलाने फुसलाने का तरीका वारदात यही था। क्योंकि जब आप एक इतनी बड़ी वो अना की जंग में पड़े हुए होते हैं ना, तो ਜਦੋਂ ਕੁਛ ਪੱਲੇ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮੁਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਤੇ ਕੋਈ ਕੋਈ ਫੱਕੀ ਤੇ ਆਪਣੇ मतलब सपोर्टर ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ।
फेस सेविंग, फेस सेविंग।
कज़न कादरी ने भी यही पैंतरा बदला था, अब हम यहाँ से जाएंगे और ये तहरीक पूरे Pakistan में फैल जाएगी और हम तब तक नहीं ये अपने घरों में बैठेंगे जब तक ये नहीं हो जाएगा, जब तक वो नहीं हो जाएगा। आज कज़न कादरी कहाँ है?
तो ImranKhan ने भी यही कहा कि जब वो जाएंगे तो ये नासूर पूरे, सॉरी तहरीक पूरे Pakistan में फैल जाएगी।
<laughs> हाँ, तो वो फैल रही है, मतलब कहने का मतलब ये है, मुझे ये शिकवा है इनकी एंकर से, आप आज भी खुद को किंग मेकर समझते हैं, आप आज भी खुद को जहन साजी का एक बड़ा टूल बनाकर पेश करते हैं।
तो हाँ फैल रही है। अच्छा
आपने आम लोगों को जो स्क्रीनों से जुड़ा हुआ था कि ਕਿਹੜਾ ਤੀਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ है ImranKhan ने, आपने उनको बताया कि ImranKhan ने तो तीर मारता है। ਓਏ ਹੋਏ ਉਹਨੇ ਤੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸੇਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੱਕ ਕਰਕੇ ਇੰਜ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ, ਸੇਬ ਦੇ ਇੰਜ ਬਖੀਏ ਉਧੜ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉੱਡਦਾ ਗਿਆ है। मतलब कुछ ऐसी ही सिचुएशन क्रिएट करके बताई जा रही थी ना।
हाँ, थोड़ा सा अगर और वो एग्जैजरेट करते तो वो सर पे घड़ी रख के तीर मार सकते थे। तो ये बात नहीं, देखिए आप आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं, लेकिन मैं भी जो मैं मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ वो यही है कि इस अनसर्टनिटी को ख़त्म करने के लिए अगर आपके दिमाग में ये पहलू है, ये बात है कि ImranKhan डायलॉग करेगा, तो मैं ये समझता हूँ कि ImranKhan
<laughs>
अरब हा चीज़ों पर यू टर्न ले सकता है, इस बात पर कभी यू टर्न नहीं ले सकता कि मैं सियासतदानों के साथ बात करूँगा।
भाई वो तालिबान के साथ करेंगे।
वो करेगा, करेगा।
हाँ, वो उनके साथ कर सकते हैं, वो उनके दफातर खुलाने खुलवाने के लिए, सॉरी खुला वो उनके दफातर खुलवाने के लिए जद्दोजहद कर सकते हैं, उनकी छब्बीस साल जद्दोजहद बताती है उन्होंने।
तो वो
हाँ, वो अलग बात है, वो मुशर्रफ के पोलिंग एजेंट बन गए थे।
चले, मैं इस गुफ्तगू को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। आप मुझे फ्रेश इलेक्शंस की डेट नहीं दे रही, मैं ये धरना ख़त्म करने के लिए तैयार हूँ।
<laughs> हम्म हम्म।
आप मुझे ये ज़मानत देते सिर्फ कि Punjab असम्बली में इनकी हुकूमत गिराएं, पीडीएम की हुकूमत ले आएँ, ठीक है ना, फिर मैं कहता हूँ आप पाँच साल तक इलेक्शन ना करवाएं, जब आपका दिल करे करवा लें। लेकिन
नहीं नहीं, असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करें। और वैसे राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि हुकूमत आइनी तौर पर इलेक्शंस छः महीने आगे भी ले जाके जा सकती है, तो राना साहब तो फवाद चौधरी नहीं है ना, हवा में बात कर देंगे। कुछ तो पक रहा होगा,
हाँ, कुछ तो पक रहा होगा।
पक रहा है क्या? <laughs>
<laughs>